अलवर के शास्त्री नगर मेडिकल कॉलोनी से धीरज स्कूल नीलकंठ महादेव मंदिर में शिव महापुराण कथा जारी है। यहाँ चित्रकूट धाम उत्तर प्रदेश से आए स्वामी कमलदास बापू कथा वाचन कर रहे हैं। गुरुवार को पांचवें दिन श्री शिव पार्वती विवाह की कथा सुनाने के साथ ही भव्य झांकी प्रदर्शित की गई। साथ ही उपस्थित भक्त भाव विभोर हो उठे। वहीं स्वामी कमलदास बापू ने इस मौके पर धार्मिक स्थलों पर जाते समय या पूजा करते समय सिर ढकने के वैज्ञानिक आधार को भी बताया। स्वामी कमलदास बापू ने कहा कि सिर मनुष्य के अंगों में सबसे संवेदनशील स्थान है। ब्रह्मरंध्र सिर के बीचों बीच स्थित होता है। मौसम के परिवर्तन के दुष्प्रभाव या आकाशीय विद्युतीय तरंगे खुले सर वाले व्यक्ति के भीतर प्रवेश कर रोगों और समस्याओं को जन्म देती है। इसलिए सर और बालों को ढककर रखना हमारी परंपरा में शामिल था। धीरे धीरे यह परंपरा भगवान को या बड़े लोगों को सम्मान देने का तरीका बन गई। दूसरी ओर सर के मध्य में सहस्त्रधार चक्र होता है और पूजा के समय से ढककर रखने से मन एकाग्र बना रहता है। वहीं इस अवसर पर रामजीत गुर्जर और गुड्डी गुर्जर सहित अन्य श्रद्धालुओं की मौजूदगी में शिव महापुराण का पूजन संपन्न हुआ।